हाई गाईज आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ बात करने वाला हूँ इंफल्मेशन टेक्नलोजी के एक न्यू टोपिक डेटा प्रोसेसिंग पर वोट इस डेटा प्रोसेसिंग और हाउ मनी टाइपस अब डेटा प्रोसेसिंग all you know after watching this video so guys please watch this video till the end and now we are starting this video so keep on watch this video डाटा को अर्थपूर जानकारी यानि कि meaningful information में परिवर्थित करने की एक प्रकिर्या को डाटा प्रोसेसिंग कहा जाता है डाटा प्रोसेसिंग प्रणाली में डाटा इन्पूर्ट और सूचनाए आउटपूर्ट होती है डाटा महस्पूर्ण तो होते हैं लेकिन इन्हें निर्णे लेने के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता टाइपस ओप डाटा प्रोसेसिंग अभी हमने क्या जाना अगर हम किसी information को meaningful बनाते हैं तो क्या उसको किस प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा डाटा प्रोसेसिंग से और डाटा प्रोसेसिंग कितने टाइप की होती है data processing तीन टाइप की होती है data processing is an important work यह बहुत ही important कार्य होता है जो data को सार्थक जानकारी में परिवर्थित करता है और इस प्रिक्रिया में कई प्रकार के गढ़ना यानि की calculation के कार्य किये जाते हैं इसमें बहुत सारी calculation होती है बहुत सारे process से हो करके गुजरना पड़ता है तो there are three types of data processing सबसे पहले जो first of all we are talking about manual data processing manual से तो आप समझी पा रहे हैं जिसमें हम सारा काम अपने हातों से यानि की normally manpower के साथ करते हैं mechanical data processing and last one and the very important is electronic data processing what is manual data processing now we are starting this topic manual data processing क्या होता है manual data processing में सब कुछ हाथ से किया जाता है manually किया जाता है यानि कि man work जादा है human work जादा है कई प्रकार की जो calculation है data को सूचना में परिवर्टित करने की प्रकुर्या का कार्य भी मनुस्य द्वारा ही किया जाता है किसी भी इस तरपर machine को सामिल नहीं किया जाता है यानि इस में machinery work नहीं होता है data processing के इस कारेक को computer और calculator जैसे अन्य machine हो के आप इस कार से पहले इस्तेमाल किया जाता था कुछ चोटे संगटनों में अभी इस प्रकार की data processing का उपयोग किया जाता है अलब जहां पर ज़्यादा बड़ा label पर काम नहीं होता है वहां पर तो यह सब चलता है अब आते हैं mechanical data processing अब mechanical से मतलब आप समझ जाईए जहां पर machines का ज़्यादा यूज होता है यानि कि आप समझ जाईए यांतरिक data processing में यानि कि mechanical data processing में data की calculation और उसकी processing का जो कार्य है वो machine के द्वारा किया जाता है machinery based होता है यहां पर machine के इस्तमाल से data की processing आसान हो जाती है और उसमें time भी कम लगता है और उसको जो है through tea की समभावना भी वहां कम रहती है निकि वहां पर गलतियों के chances भी कम रहते हैं और this one is the very important last जो है यह electronic data processing तो electronic data processing में यह जो है आज का सबसे ज़्यादा important process है data का जिसमें सबसे ज़्यादा information आजकल process की जाती है तो electronic data processing में सभी गढ़ना और प्रसंस्क्राण यह जो processing है वो computer द्वारा किया जाता है और data computer को दिया जाता है और उसके लिए आबसक resources से प्रियोग से computer पर जो data input किया जाता है वो आबसक सूचनाव में परिवर्तित हो जाती है और विविन प्रकार के software package का प्रियोग करके data processing के लिए computer में इस्तेमाल किया जाता है ठीक है आप समझ पा रहे हैं कि electronic जो data processing है उसमें computer का सबसे ज़्यादा roll है वहाँ पर हम कुछ software खरीद लेते हैं तो आईए चलते हैं जानते हैं electronic data processing की importance क्या है advantage का है यहां बहुत flexibility होती है और जानकारी के अलग-अलग type भी होते हैं जैसे आप इस वीडियो को देख रहे हैं आप मेरे पहली वीडियो इसको देखें और अब यह वीडियो देखेंगे तो अंतर लगेगा आपको और यहाँ पर तो रूटियो की संभावना भी कम होती है I hope यह topic भी आपको बहुती दिल्चस्प लगा हो खास लगा हो अगर आपको इस topic से थोड़ी बहुत भी अच्छी अच्छी बाते समझ में आई हो तो आप इस वीडियो को like कीजिए share कीजिए और वीडियो share करते ही आप subscribe करते ही मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया है साथ ही साथ आप हमाई चैनल को support कीजिए और अपनी feedback हमें जरूर दीजिएगा और comment section में comment कीजिएगा कि यह वीडियो आपको कैसी लगी Thank you so much आप इसी तरह से बने रही है